अज मैं बना रहे हूं वैनीला फंफी टी कपकेक्स, इसके लिए जो इंग्र्डियन्स मुझे शाहिए, सबसे पहले मुझे शाहिए फ्लार्ड, क्या करना है, हमने अपने एक प्याले में में उजे मेरा बड़ा प्याला है, इस में मैं जो है, वो मैदा डाला है, और सॉल डा इसी में मैं डालँकी अपना बेकिंग पाउडर & Baking Soda ठीक है अभी ये मैंने क्या किया है कि बेकिंग पाउडर, Baking Soda & Soda जो है मैदे में मिक्स कर लिया है ये मेरे पास बटर है, बिल्कुल सॉस्ट तकरीबन मेल्ट होता रजा है ठीक है यह आपने मैदे में डालना है आप रैसे भी ज़रूर राइक कीजिएगा मुझे फीडबैक कीजिएगा विकॉज मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों को बिल्कुल पर्फेक्ट चीज सिखाऊ चलिए जी हम लग सबसे पहले मैदा और मक्खन बीच करेंगे मैदे के अंदर मैंने बटर को हलका सा मिक्स कर लिए और देखें बटर जो है तो बिल्कुल हार्ड नहीं होना चाहिए वरना उसके लंब्स बन जाएगे अधिक है यह हमारा फर्स स्टेप कम्प्लीट हो गया है इन अनधर बोल हम क्या करेंगे हमारे बैट जो है जिसमें हमारे पास है दो अंडे आपने अंडे तोड लेने हैं सेकंड बोल में हमने एग्स डालने है शुगर डालनी है वन कप शुगर है हमारी और वैनिला एसंस यह मैंने वैनिला एसंस डाल दिया सेकंड बोल में हमने एग्स लेने शुगर लेनी है वैनिला एसंस डाला है और मैंने यह सार्क्री मैट करनी है वैट में मेरे पास अभी यहां पे आधा कब दूद भी बचावाए लेकिन मैंने अभी इसको फोल्ड नहीं करना ठीक है आपने अब क्या करना है इन सब को बीच कर लें कैस्टर शुगर यूज करें ताके वह जल्दी डिजॉल्व हो जाए अगर आपके पास कैस्टर शुगर नहीं है तो आप घर की जो रेगुलर शुगर आपके घर आती है उसको थोड़ा बारी फीस लें अपने कपकेक्स को सॉस्टर ने के लिए बटर के साथ हमेशा थोड़ा सा ओल भी इस्तिवाल रटी हो तो मैं इसमें तक्रीबन जो है वो थी टेबल स्पून ओल भी आट करूँगी वान तू तू और त्री टेबल स्पून मैंने इसमें ओल आट कर दिया है इसको मिक्स कर लें बस इतनी देर आपने लीकर चलाना है कि शूगर बिल्कुल डिजॉल्व हो जाए शूगर मेरी डिजॉल्व हो चुकी है आवन मेरा प्री हीट है मैंने उसको गैस ओवन जो है मेरा वो 15 मिनिट्स पहले उसको आउन कर दिया था आपने 20 मिनिट्स के लिए अपने कपकेक्स हो बेग करना है ठीक है हमारा नेक्स स्टैक है हमने जो बटर और शूगर को वीच करके रखावा है आपने यह जो अपना लिक्विड मिक्स्टर है यह इसमें डाल देगा दूद्ध हमारे पास गरम होना चाहिए अब इसको आपने मिक्स कर देगा अब आपने यह जो हमने दूद्ध रखा वाता है मेरे पास हाफ कप मिल्क है हाफ कप मिल्क आपने इसमें से थोड़ा सा एट कीजिए का पहले पूरा नहीं डालिए का थोड़ा सा बचा लें इस तरह आपने फोल्ड करना है देखें फोल्ड भी आपने आपने ताके मिल्क उसके अंदर अची तरह इंकोपरेट हो जाए यह बैटर रेडी हो चुका है अब यह जो मैंने जिमीज रखे हैं यह मैं इसमें फोल्ड कर दूँए यह सारा आपने फोल्ड कर दिया अब यह हमने इसको 3-4 फिल करना है अब कपकेक लाइनर अब हम फिल कर रहे हैं फिर इसको हम 20 मिनेट के लिए बेक करेंगे एक प्रिण हेसरे के टापने का यह रीमिचित हैं यहाँ में क्या उन इसे होता है। इसे हम THEみ और आप बना सहरे करें तो आप र norm कोड़ नहीं का बटर करेंगी . बटर को बीट करना है अब मैंने आइसिंग शूगर लेनी है और चान के डालना है अगर आप चान के नहीं डालेंगी तो हम कोई भी पाइपिंग करेंगे तो नोजल में उसकी ब्लॉक्स आएंगे नोजल आपका ब्लॉक हो जाएगा और एक आप स्टैप छोड़के बहुत बड़ी मताब एक प्राब्लम प्रियेट हो जाएगी आप नकरीबन तू कब जो आइसिंग शूगर है इसको बैचान रही हूँ इसको प्रिक्स कर लेती हूँ ताके यह उड़के मेरे उपर ही ना आए आपके बास अगर वैनीला पाउडर यह प्रियो प्रियोड पीन आप यूज कर सकते हैं मैं फिल्हाल विब ग्यॉरका यूज कर रहे हुआए पर पास जो एक लिए वनीला फिया खतम हो गया था वर्ण मैं हमेशा घ्र वनीला ही यूज करती हूँ अब आप इसका आइसिंग देखें, बटर आइसिंग में कोई एकुरेट रेसिपी नहीं होती है मैंने बटर को और आइसिंग शुगर को बीट किया है, आपको नजर आ रहा होगा कि थोड़ी सी क्रम्बल है, क्रम्बली फॉर्म में है इसको स्मूध कैसे करेंगे हम दूध डालेंगे, वन टेबिल स्पून या वन टी स्पून आपने अट टाइम डालना है अब इसको यह देखिए, एक डम से स्मूध हो गई है, अभी मैं थोड़ा सा इसमें और दूध डाल रही हूं अच्छा आपको जो मैं बात बता रही थी कि आप येलो बटर यूज ना करें आपने किस तरह एड़्जस करना है, हमने जब इसको देखा कि यह थोड़ी प्रम्बल फॉर्म में थी, तो हमने मिल्क अट करना है मिल्क अट करके आपने इसको दुबारा बीच करना है अच्छी तरह मिक्स करने पे हमारी बटर आइसिंग रही है आप ने एक डिस्पोसिबल पाइपिंग लिया उसमे पहले आप नोजल डालेंगे उसके बाद हम अपनी आइसिंग डालेंगे ठीक है आपको टॉल ग्लास ले लीजिए या आपके पास कोई जब मखेरा हो उस तरह उसमें आप रखें और हमेशा यार रखें कि कभी भी आइसिंग बहुत जादा फिल नहीं करने हर थोड़ी के बाद थोड़ी से आइसिंग अपने पाइपिंग बैग में डागे क्योंकि जितना जदा आपको ट्रेशर लगेगा उसका आपका चांच होंगे कि आपका पाइपिंग बैग फट सकता है ठीक है थोड़ी थोड़ी आइसिंग डालें ताके आप इसको फोल्ड कर सकें अब आप क्या करना है आपने इस तरह पहले आइसिंग को नीचे दबाना है उपर से इसको लॉक कर दे रहे हैं अब जितनी भी एर है वो नीचे आ चुकी है जितनी एर है वो नीचे आ चुकी है अब आपने इसको कट करना है अब जो प्रॉब्लम आप लोगों को होता है ना कि हमारा पाइपिंग बेक बार बार खट जाता है और नोजल ब्लॉक हो रहा है यह सब नहीं हो गए इसका आप टिप्स को फॉलो करें टेखनीक्स को फॉलो करें सिंपली चीज़ें कोई मुश्किल चीज नहीं है यह हमारे अब यह मैं कपकेक पाइप कर लेते हैं अब यह मैं कपकेक पाइप कर लेती हूं एंग से उठाइए सोल्स करते करते सेंटर ब्या जाएए कि के ड़न स्प्रिंकल्स आपके पाजों है इस पर जान देखना है कपकेक रेडी हो चुके हैं इसके मैंने आइसिंग की है यह देखिए यह बहुत ही जबर्दस ने कपकेक हो चुके हैं अब मेरी रसिपी ज़रूर ट्राइप कीज़ेगा मुझे अपना फीडबैक दीजेगा मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा वीडियो को दे